हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे। सो स्टूडेंट, आज एक और वीडियो मैं लेके आई हूँ जिसमें हमारे DSSSB के जो PYQ हैं वो क्वेश्चन रहेंगे। So let's start the video from question number first. Question क्या कहता है, which of the following pair of sports person या स्पोर्ट करेक्ट। फर्स्ट है Rory McIlroy golf and Martina Hingis, ये टेनिस। तो देखिए दोनों ही जो स्पोर्ट पर्सन है वो अपने करेक्ट स्पोर्ट के साथ पेयर है। यहाँ पे जो रोरी मैकलोरी है वो गोल्फ के हैं और मार्टिना हिंगिस हमारी टेनिस की हैं, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। Just wait for one minute. Which organism cause rust of wheat. ये रस्ट ऑफ वीट भाई गेहूं की एक बीमारी है, तो हमसे पर्टिकुलर फंगी का नाम नहीं पूछा, हमसे सिर्फ जो हम अलग अलग फंगी, वायरसेस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ का डिवाइड करते हैं उनमें से ही पूछा है। तो आपको ईजिली पता होना चाहिए कि जो रस्ट ऑफ वीट है, काला पड़ जाता है गेहूँ, उसको कौन कोज करता है, फंगी। नेक्स्ट देखिए, which organisation release the world economic outlook report. कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने रिलीज की है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट, तो ये किसने की है, आईएमएफ। ठीक है। नेक्स्ट है, which of the following regarding earthquake, जो भूकंप आता है तो उसके लिए क्या करेक्ट है, पी वेव लॉन्गिट्यूडनल वेव है, एस वेव ट्रांसफर वेव है। तो ये दोनों ही ठीक है कि जो हमारी पी वेव है वो लॉन्गिट्यूडनल वेव हम उसको बोलते हैं। जब हम अर्थक्वेक आता है ना तो उस दो तरीके की वेव जनरेट होती है, एक होती है भाई पी वेव और एक होती है एस वेव। तो पी वेव को लॉन्गिट्यूडनल वेव बोलते हैं, आपको याद रखना है, और एस वेव को ट्रांसफर वेव बोला जाता है। Which base is found in window cleaner. सभी ने देखा होगा कि हम विंडो को क्लीन करते हैं, शीशे को क्लीन करते हैं, तो उस विंडो क्लीनर में कौन सा बेस हमें पाया जाता है। एसिड और बेस दो ही चीज़ होती है, वो डिपेंड करता है पीएच पे। अगर पीएच वन टू सेवन तक है तो वो चीज़ एसिडिक है, आ, मतलब टोटल सेवन पे चीज़ न्यूट्रल हो जाती है, और सेवन से ऊपर अगर किसी चीज़ का पीएच है तो वो बेस में कंसिडर होती है। तो यहाँ पे पूछा है कि विंडो क्लीनर के लिए हम कौन सा बेस यूज़ करते हैं, तो उस बेस का नाम क्या है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है। In dash Gandhiji organised a satyagraha to support peasant of Kheda district. तो ये जो सत्याग्रह था ये कब स्टार्ट किया था गांधी जी ने, 1917 में। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following statement regarding the Mohammedan Anglo Oriental College is are correct. Correct कौन सा है, it was founded by Syed Ahmad Khan, it was established in eighteen seventeen five, eighteen seventy five. तो ये दोनों ही हमारे क्या है, ठीक है, both first and second D answer हमारा सही है। In which Harappa city was cotton grow. Harappa काल की अगर हम बात करें तो हड़प्पा की कौन सी सिटी में कॉटन को ग्रो किया जाता था, तो ये होता था भाई मेहरगढ़ के अंदर। जो मेहरगढ़ सिटी थी हड़प्पा टाइम में, उसमें क्या ग्रो किया जाता था, कॉटन को ग्रो किया जाता था। नेक्स्ट देखिए, Which of the following metal deposits are found in Asia? Asia, Asia जैसे हमारी कंट्री है वो भी एशिया कॉन्टिनेंट के अंदर आती है। तो यहाँ पे पूछा है कि कौन सी मेटल डिपॉजिट्स हुई मिलती हैं हमें एशिया के अंदर, तो मैग्नीज, बॉक्साइट और निकल, ये तीनों ही क्या है, मेटल हैं और ये तीनों ही करेक्ट आंसर रहेंगे। बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट देखिए, which of the following pair of article और contents of Indian constitution is correct. 239 है एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ यूनियन टेरिटरीज के बारे में, 241 है special provision with respect to Delhi. तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन हमारा है वो रहेगा, अ, first option, that is, uh, administration of union territories. देखिए 239 तो करेक्ट है, फिर बात आती है कि 241 में अगर ये नहीं है तो क्या है। जो अनुच्छेद 241 है, अ, इसमें क्या होता है, इसमें संसद कानून द्वारा पहली अनुसूची के, जो पहली अनुसूची है उसका भाग सी, अ, में निर्दिष्ट किसी राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय का गठन कर सकती है या ऐसे किसी भी राज्य में किसी भी अदालत को इस संविधान के सभी या किसी भी उद्देश्य के लिए उच्च न्यायालय घोषित कर सकती है। उच्च न्यायालय के बारे में जो है वो हमारा आर्टिकल 241 में है। नेक्स्ट देखिए, which of the following pair of river flow direction is correct. जो तापी है वो वेस्ट में बहती है और जो नर्मदा है वो ईस्ट में बहती है। तो हमारा यहाँ पे जो, अ, डायरेक्शन है रिवर के फ्लो का वो सिर्फ तापी का करेक्ट है, जो कहाँ पे बहती है, हमारी वेस्ट में है। अ, तो अब देखिए भाई जो नर्मदा है, यहाँ ये पता चल गया वेस्ट में है। नर्मदा, अ, नदी जो है ये भारत के मध्य भाग में, भारत का जो सेंटर पार्ट है उसमें ये पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली एक नदी है। और हम बात करें ये तो ये एमपी और गुजरात की एक मुख्य नदी है हमारी नर्मदा जो है। अ, और ये निकलती कहाँ से है, मैखल पर्वत जो है, मैखल पर्वत के अमरकंटक शिखर से ये निकलती है। और इस नदी के उल्टा बहने का भौगोलिक कारण इसका रिफ्ट वैली में होना है, ठीक है, इसीलिए इस नदी का बहाव पूर्व से पश्चिम की ओर है, ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुशीर वाद्य है? सुशीर वाद्य कौन सा है यहाँ पे? बांसुरी, सी ऑप्शन ठीक रहेगा। Reserve ratio can also be called as, can be called dash. तो रिजर्व रेशियो का दूसरा नाम क्या है? Cash reserve ratio. तो देखिए भाई, अ, रिजर्व रेशियो जिसका दूसरा नाम है कैश रिजर्व रेशियो, और हिंदी में हम इसकी बात करें तो हम इसको बोलेंगे नगद आरक्षी अनुपात। ठीक है, क्या बोलेंगे इसको? नगद आरक्षी अनुपात, जो कि आरबीआई का बैंकिंग क्षेत्र में जोखिम कम करने का एक उपाय है ये। ठीक है, तो इसमें क्या करते हैं, किसी भी बैंक की कुल जमाओं का यह वह अनुपात है जिसे बैंक को नकदी के रूप में किसके पास रखना होता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास रखना होता है, आरबीआई के पास रखना होता है। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following happen due to atmospheric refraction. जब एटमॉस्फेयर में रिफ्रैक्शन होता है तो क्या होगा, ट्विंकलिंग ऑफ स्टार होगा, advance sunrise and delayed sunlight होगा। तो दोनों ही यहाँ पे हमारे करेक्ट हैं। ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स भी एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन की वजह से है और एडवांस सनराइज और डिले सनसेट भी। तो देखिए ये एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन होता क्या है, वायुमंडल में क्या होता है, एटमॉस्फेयर में क्या होता है, वायुमंडल से गुजरते समय जो प्रकाश है या कोई अन्य विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं वो एक सीधी रेखा में ना जाके उससे विचलित हो जाती हैं, ठीक है। और वायुमंडलीय अपवर्तन के रूप में इसी को जाना जाता है, सीधी ना जाके वो अपने पाथ से डाइवर्ट हो जाती हैं, ठीक है। जैसे तारे के प्रकाश जो होता है, स्टार की जो लाइट है वो भी किसकी वजह से है, जैसा कि क्वेश्चन में पूछा गया है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रेश, रिफ्रैक्शन की वजह से। और इसी यही कारण है कि जो एक तारा है वो टिमटिमाता है, ठीक है। वाद प्रकार का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है, तत्, हवा, अवनद तार। तो इनमें से ना एक सही है और ना ही सेकंड। <coughs> सॉरी, क्वेश्चन क्या है, the headquarter of International Labour Organisation. ये एक ऑर्गेनाइजेशन है लेबर के लिए, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। तो इसका हेडक्वार्टर हमारा कहाँ पे है, जेनेवा के अंदर है। नेक्स्ट देखिए, second edition of Khelo India winter game कब हुआ था, तो ये उस टाइम पे करंट का क्वेश्चन है, आप चाहो तो इसको याद रखो, नहीं तो स्किप कर सकते हो। 26 फेब इसका आंसर है। What is the ratio of the stock of money to the stock of high powered money in an economic called, तो उसको क्या बोलते हैं, मनी मल्टीप्लायर्स, ठीक है। नेक्स्ट है, which city hosted the 2018 Commonwealth game, कौन सी सिटी में होस्ट हुए थे 2018 कॉमनवेल्थ के गेम, तो ये गोल्ड कोस्ट में हुए थे। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद पंचायतों की अवधि से संबंधित है, तो ये कौन सा है, 243 ई, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, rice needs dash temperature and dash humidity. Rice को क्या चाहिए, हाई टेम्परेचर और हाई ह्यूमिडिटी चाहिए ग्रो करने के लिए राइस को, ठीक है। नेक्स्ट है भाई, which article of Indian constitution is related to uniform civil code for citizens, तो कौन सा आर्टिकल रिलेटेड है, आर्टिकल 44 रिलेटेड है, अ, सिविल कोड फॉर सिटीजन्स के लिए। नेक्स्ट देखिए, ड्यूरिंग ए रिसेशन, रिसेशन के टाइम पे जब जीडीपी गिरती है, when GDP fall, disposable income क्या है, fall less sharply, falls less sharply, ठीक है। नेक्स्ट है, where are the headquarter of I E I A E A situated, तो कहाँ है वो, विन, विने, विनिया बोलते हैं इसको, विनया में।
देखिए आई ए ई ए की फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, ठीक है। क्या फुल फॉर्म है भाई? इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, जो सर्व करती है world foremost inter governmental forum, किसके लिए? For scientific and technical cooperation in the peaceful use of nuclear energy की जो न्यूक्लियर एनर्जी है उसका पीसफुल यूज हो, ठीक है। तो हेडक्वार्टर विनिया में है इसका। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following is correct about insolation. Insolation के बारे में यहाँ पे क्या करेक्ट है? So, uh, it influence distribution of temperature, it increase from the equator towards the pole. तो यहाँ पे इंसोलेशन के बारे में only first is correct, it influence distribution of temperature, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, द साइज ऑफ प्यूपिल, जो हमारी आई, आई के पार्ट है, ये प्यूपिल जो है ये आई का पार्ट है, तो इसको कंट्रोल कौन करता है? इसको आई का ही एक और पार्ट है आइरिस, ये कंट्रोल करता है हमारे प्यूपिल के साइज को कि, कि उसको कितना इंक्रीज होना है, कितना डिक्रीज होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, dash fight against germ that may enter our body. इनमें से कौन से ऐसे सेल हैं जो, अ, जर्म्स के अगेंस्ट फाइट करते हैं हमारी बॉडी में? तो W B C, white blood cells जो होते हैं वो जर्म्स के अगेंस्ट फाइट करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, which of the following statement is correct. Lord Dalhousie introduce doctrine of lapse and company took over Awadh in 1856। इनमें से करेक्ट बताना है, तो both first and second, Lord Dalhousie introduce doctrine of lapse और company took over Awadh in 1856, दोनों ही हमारे करेक्ट है। 51 फर्स्ट अमेंडमेंट, जो इक्यावनवां संविधान संशोधन हुआ था वो कौन से ईयर में हुआ था? तो ये हुआ था भाई 1984 के अंदर। नेक्स्ट देखिए, who won the golden boot award, ये कोई अवार्ड का नेम है गोल्डन बूट अवार्ड, वैसे करंट का नहीं पूछा जाएगा। At 2019 FIFA under 20 world cup, तो ये किसने जीता था? अर्लिंग हालैंड ने। आपको नाम ध्यान रखिए, स्किप करना चाहें तो स्किप कर दीजिए क्योंकि करंट पूछा जाएगा, पीछे का नहीं आएगा। विच कंट्री होस्टेड द 2018 एशियन गेम, तो किसने जीते थे? इंडोनेशिया ने। Dash compiled the Purana and Mahabharata, किस चीज़ के अंदर पुराणों को और महाभारत को कंपाइल किया गया है, तो यह किसने किया था? व्यास जी ने किया था। Vyas compiled the Puranas and the Mahabharata. Next है, which of the following pair of act और year is correct. Child marriage restraint act कब आया था? 1929 में, और विंडो रीमैरिज एक्ट आया था 1858 में। तो इनमें से क्या करेक्ट है कि जो चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट है वो 1920 के अंदर आया था, तो फर्स्ट ऑप्शन ओनली फर्स्ट यहाँ पे करेक्ट है।
ये विडो आएगा भैया, विंडो लिख दिया इन्होंने गलती से। यहाँ पे बात करें हिंदी में बोले तो हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, तो ये अठारह सौ अट्ठावन में नहीं आया था, ये 16 जुलाई 16 जुलाई 1856 को पारित किया गया था हिंदू विवाह पुनर्विवाह अधिनियम, ठीक है। और ये <clears throat> कब किया था? अठारह सौ छप्पन में ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी उस शासन के तहत भारत के सभी न्यायालयों में इसको पारित किया गया था, ध्यान रखना है। Which of the following is not a member of ASEAN? Cambodia, Singapore, Vietnam, ये मेंबर हैं और जो फिजी देश है वो मेंबर नहीं है। Dash is located in Telangana, इनमें से क्या तेलंगाना में स्थित है? तो क्या है? खजाना बिल्डिंग म्यूजियम, ये हमारी तेलंगाना में है। India launch, launched supply chain resilience initiative in April 2021। India ने लॉन्च किया था, ये किसके साथ मिलके किया था? ऑस्ट्रेलिया और जापान के साथ मिलके। Which of the following pair of river tributary is correct? Krishna <clears throat> Bhavani और कावेरी भीमा, नाइदर वन, कोई भी पेयर यहाँ से रिवर ट्रिब्यूटरी में करेक्ट नहीं है। Which method of separation is used for separating heavier and lighter component by blowing air? तो ये हम थर्ड फोर्थ में पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं सेपरेशन मेथड की जब हमें हैवियर चीज़ को लाइटर कंपोनेंट से अलग करना है तो सबने देखा होगा एक बास्केट में हम गेहूं वगैरह लेते हैं और फिर एयर की हेल्प से हम सेपरेट करते हैं, गेहूं नीचे चले जाते हैं और गेहूं के अंदर जो शाफ होता है, भूसा होता है, वो अलग हो जाता है। तो इस प्रोसेस को क्या बोला जाता है? विनोविंग। फिर से बताना है कि कौन सा पेयर या टाइप इंस्ट्रूमेंट की करेक्ट है। टाटा फ्लूट और sushi table, table <coughs> sorry, neither one और नोर टू, कोई भी इनमें से करेक्ट नहीं है। करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है किसके बारे में? डायरेक्ट टैक्स के बारे में। तो direct tax consist of a tax on income of individual, वहाँ पे लगता है, और income tax is one of the direct tax, तो ये दोनों ही स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है। 2016 ओलंपिक्स में भारत ने डैश में पदक जीता, तो भारत ने किस में पदक जीता? बैडमिंटन में भी और कुश्ती में भी, दोनों में भारत ने पदक जीता। खिलाड़ी और खेल का कौन सा युगम सही है? भाईचुंग भूटिया फुटबॉल, रुपिंदर पाल सिंह हॉकी, तो ये दोनों करेक्ट है, फर्स्ट और सेकंड दोनों यहाँ पे सही रहेगा। केचुआ अपनी डैश के जरिए श्वसन करता है, तो केचुआ जब रेस्पायर करता है तो वो अपनी स्किन के थ्रू रेस्पायर करता है, त्वचा के थ्रू रेस्पायर करता है। महात्मा गांधी श्रृंखला नई के पचास रुपए के नोट का क्या माप है? तो ये माप भी कई बार हमसे पूछ लेते हैं, 66 एम एम से लेके 135 एम एम तक ये पचास रुपए के नोट का साइज है, आपको सारों का पता होना चाहिए। किसी विशेष समय में जनता के बीच मुद्रा संचलन के कुल स्टॉक को, जो मुद्रा संचलन है उसके कुल स्टॉक को क्या कहा जाता है? मुद्रा पूर्ति कहा जाता है।
अवतल दर्पण में जब बिंब सी पर है तो प्रतिबिंब, कोई भी चीज़ सी पर है तो उसकी इमेज का साइज क्या होता है? समान होता है। 2021 में पद्म विभूषण कितने लोगों को दिया गया? तो आप 21 के याद ना रखें, प्रेजेंट के याद करें, 7 दिए गए थे 21 में। सत्याग्रह आंदोलन कब स्टार्ट हुआ था? 1919 में। नेक्स्ट पे आइए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत सरकार द्वारा उधार लेने से संबंधित है? तो कौन सा अनुच्छेद है? दो सौ बानवा अनुच्छेद है। जलोढ़ मृदा का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? बांगर नया जलोढ़ और खदान पुराना जलोढ़। तो इन दोनों में से कोई भी युग्म यहाँ पे सही नहीं है, ना ही वन ना ही टू। वन और पेड़ का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? पर्वतीय, ताड़, मैंग्रोव, बर्च। यहाँ पे भी कोई भी सही नहीं है, ना ही वन ना ही टू। बेस्ट पिक्चर के लिए ऑस्कर 2021 में किस फिल्म ने जीता? तो नोम, नोमैडलैंड जो मूवी थी उसने ऑस्कर 2021 जीता था। नृत्य बताने हैं, छऊ जो है वो पश्चिम बंगाल का है, स्त्रिया राजस्थान का है। तो ये फर्स्ट तो करेक्ट है, छहू पश्चिम बंगाल का, लेकिन स्त्रिया राजस्थान का नहीं है, I think ये असम का है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? प्रोकार्योट जो कोशिका है, प्रोकार्योटिक जो सेल है उसमें एक क्रोमोसोम है और यूकार्योटिक में एक से अधिक क्रोमोसोम है, तो ये बिल्कुल सही है। प्रोकार्योटिक जो हमारे प्रोकार्योटिक में हमारे बैक्टीरिया आ जाते हैं और हमारे जो प्लांट और जितने भी एनिमल हैं वो यूकार्योटिक कोशिका के अंदर होते हैं। हमारे अंदर एक से अधिक क्रोमोसोम होते हैं, लेकिन जो प्रोकार्योटिक सेल है, प्रोकार्योटिक कोशिका है, उनमें एक ही क्रोमोसोम है। तो फर्स्ट और सेकंड दोनों यहाँ पे सही है। डब्ल्यू एच ओ द्वारा लॉन्च की गई पहल ई 2025 किस बीमारी के खिलाफ है? तो ये किस बीमारी के खिलाफ है? ये करंट का ले लिया है भाई, मलेरिया के। भारतीय संविधान का अनुसूची अंतर्वस्तु का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? तीसरी कुछ अधिनियमों और विनियमों का विधिमान्यकरण और ग्यारहवीं पंचायत की शक्तियों, प्राधिकार और उत्तरदायित्व। तो यहाँ पे भी केवल सेकंड ही सही है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? स्थायी पवने पश्चिमी और स्थानीय हवा लू, दोनों ठीक है यहाँ पे, ठीक है। हुमायूं का मकबरा कहाँ पे स्थित है भाई? दिल्ली में स्थित है। ये स्टैटिक इन्फॉर्मेशन है, याद रखनी है आपको। निम्नलिखित में से कौन सी नदियां मगध से होकर बहती हैं? तो मगध जो है भाई वहाँ से ना यमुना ना गंगा, वहाँ से सॉरी गंगा बहती है, यमुना और सतलुज वहाँ से नहीं बहती, मगध से होकर, केवल सेकंड ही सही है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म आंदोलन और उनके वर्ष के संबंध में सही है? सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में हुआ था, असहयोग और खिलाफत आंदोलन 1921 में। तो यहाँ पे दोनों ठीक है, फर्स्ट और सेकंड दोनों। <coughs> सॉरी।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारतीय रिजर्व बैंक के संदर्भ में सही नहीं है? सही नहीं है पूछा है तो मतलब सही पॉइंट भी पढ़ लेने चाहिए। यह भारी आघात के खिलाफ अर्थव्यवस्था में मुद्रा की पूर्ति को बढ़ाता है। आरबीआई अर्थव्यवस्था के सर्वोत्तम हित में मौद्रिक नीति के संचालन के लिए स्वतंत्र प्राधिकरण है और यह देश के मौद्रिक प्राधिकरण के रूप में कार्य करता है। लेकिन आरबीआई रिवर्स रेपो दर के मूल्य को समायोजित करके वाणिज्यिक बैंकों के आरक्षित जमा अनुपात को प्रभावित कर सकता है, ये नहीं है। ठीक है। Which amendment of Indian constitution provide legislative assembly for Delhi? तो कौन से अमेंडमेंट ने? अमेंडमेंट 69। शंकुधारी वनों में निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष पाया जाता है? तो चीड़, देवदार, ये दोनों हमारे कहाँ पाए जाते हैं? शंकुधारी वनों में, एश नहीं पाया जाता। Property of metal by which it can be drawn into wire, जो हमारी मेटल्स होती है ना, हम उनको बीट करके पीट पीट के वायर्स में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ये जो, अ, मेटल की ये प्रॉपर्टी है, इस प्रॉपर्टी को क्या बोला जाता है? डक्टिलिटी। सपोज आपके पास लोहा है, लोहे की वायर बना दी, उसको पीटा तो गया होगा ना किसी चीज़ से, तो वो जो प्रॉपर्टी है ना जिससे उस मेटल को वायर में कन्वर्ट कर दिया गया, उसको हम क्या बोलते हैं? डक्टिलिटी। वॉन किसने किया था नोबेल पीस प्राइज 2020? तो ये किया था वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने। Who won the, ये जीता था। Which of the following is mica producing area in India? तो माइका कहाँ प्रोड्यूस होता है? गया, हजारीबाग और अजमेर, तीनों ही हमारे करेक्ट हैं। <clears throat> नेक्स्ट देखते हैं, which of the following pair of instrument और टाइप इज करेक्ट? वीणा, अ, अवंधा और सारंगी, सुशीर, यहाँ पे भी कोई करेक्ट नहीं है। करेक्शन के भी ऐसे बहुत पूछे जाते हैं। Moving on moving forward a year in office किताब, ये बुक का नाम है, ये किसने लिखी थी? तो ये लिखी थी वेंकैया नायडू ने। नेक्स्ट देखते हैं, स्किप कर सकते हो, उस टाइम का है भाई ये। गुजरात से अरुणाचल प्रदेश के स्थानीय समय में कितना अंतर है? गुजरात और अरुणाचल प्रदेश दोनों का जो समय है उसमें अंतर है भाई 2 घंटे का। हाउ मैनी गोल्ड मेडल्स, ये भी छोड़ सकते हो आप, करंट के ही याद रखने हैं। Which of the following pair of place year of information is correct regarding Singh Sabha? Amritsar में 1873 में हुई, लाहौर में 1879 में हुई, तो यहाँ पे भी हमारे दोनों करेक्ट हैं। Which country has won the first ever FIFA World Cup? किसने जीता था? उरुग्वे ने। Which of the following is correct about sound? Large amplitude है तो लो साउंड होगी, हाई फ्रीक्वेंसी है तो लो पिच होगी। इनमें से करेक्ट बताना है, तो करेक्ट हमारा ओनली फर्स्ट है, लार्ज एम्पलीट्यूड है और लाउड साउंड है। नेक्स्ट देखिए, which article of Indian constitution is related to the duration of state legislature? तो कौन सा आर्टिकल रिलेटेड है वहाँ से? 172। डैश भारत के प्रथम मुगल शासक थे, तो बाबर जो था वो भारत का प्रथम मुगल शासक था।
फिर बताना है पेयर ऑफ बैटल, मतलब लड़ाई और उसका ईयर क्या ठीक है। बैटल ऑफ बक्सर ये बिल्कुल ठीक है, सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था बक्सर का युद्ध, और प्लासी का सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। तो यहाँ पे हमारे दोनों ही करेक्ट हैं, ऑप्शन ए और ऑप्शन बी। गुजरात में क्या लोकेटेड है? लखोटा फोर्ट। लखोटा जो फोर्ट है ये तो नहीं है, लखोटा फोर्ट हमारा कहाँ पे है? गुजरात में है। Which of the following is और are the policy instrument of the RBI? तो पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट में क्या है? Repo rate, reserve repo rate और एक्सचेंज रेट। तो रेपो रेट और रिजर्व रेपो रेट हमारा किस में आता है? पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट के अंदर आता है। एक उत्तल लेंस में जब बिंब अनंत पर रखा जाता है तो प्रतिबिंब किस स्थान पर बनता है? तो ये बनता है हमारा एफ टू पर। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, काकतीय राजवंश की राजधानी कौन सी थी? तो वरंगल थी। ध्यान रख ध्यान रखना है आपने, आ, ये छोड़ सकते हो, करंट के ही याद रखेंगे। डैश के राष्ट्रपति ने कानून पर हस्ताक्षर किए जिसने जून दो हज़ार इक्कीस में ओपन स्काई संधि से देश के बाहर निकलने को औपचारिक रूप दे दिया। तो कहाँ के राष्ट्रपति ने इस कानून पर हस्ताक्षर किए थे? रूस के राष्ट्रपति ने। डैश अधिवृक्क ग्रंथियों को नुकसान के कारण होता है जो तनाव के प्रति शरीर की प्रतिक्रिया को नियंत्रित करने और शरीर के नमक और पानी को संतुलित करने के लिए हार्मोन बनते हैं। तो कौन सी होती हैं? एडिसन रोग अधिवृक्क ग्रंथियों के नुकसान के कारण होता है। कौन सा रोग होता है? एडिसन रोग। पंचायत के सदस्य के रूप में चुनाव के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए पर्सन की? इक्कीस वर्ष। ब्रिटिश सरकार द्वारा चंपारण एग्रेरियन कानून जो आया था वो कब पारित किया गया था? तो ये हुआ था भाई नाइनटीन एटीन में। कौन सी गुफा महाराष्ट्र में स्थित नहीं है? एलोरा की भी है, अजंता की भी है, घारापुरी भी है, लेकिन जो उदयगिरी की गुफाएं हैं वो महाराष्ट्र में स्थित नहीं है। डैश का तात्पर्य वाणिज्यिक बैंकों द्वारा नकदी, सोने और अन्य प्रतिभूतियों के रूप में रखे जाने वाले के निश्चित प्रतिशत से है। तो वैधानिक तरलता अनुपात का तात्पर्य है बैंकों द्वारा नकदी, सोने और अन्य प्रतिभूतियों के रूप में रखने के लिए। भारत की स्वतंत्रता के आंदोलन में भाग लेने वाले महात्मा गांधी के ब्रिटिश मूल के अनुयायी मीराबेन का वास्तविक नाम क्या था? तो ये थी मैडलिन स्लेड। ठीक है, डैश को पृथ्वी के वायुमंडल का सबसे निचला हिस्सा माना जाता है। तो जो क्षोभ मंडल है उसे पृथ्वी के वायुमंडल का सबसे निचला हिस्सा माना जाता है। लॉर्ड मिंटो ने डैश में महाराजा रणजीत सिंह के साथ अमृतसर की संधि संपन्न की। तो कब की थी भाई? अठारह सौ नौ में जो महाराजा रणजीत सिंह थे उसने अमृतसर के साथ संधि संपन्न की थी। पुस्तकों के लेखक के साथ मिलान करना है तो जो द लो लैंड है ये किसने लिखी है? नील मुखर्जी ने।
हम्म, एक मिनट देख लेते हैं। सी का फर्स्ट, फर्स्ट का डी है, नहीं भाई, द लोलैंड लिखी है झुम्पा लाहिड़ी ने, फर्स्ट का डी। सेकंड जो बुक है हमारी सैटेनिक वर्सेस, ये लिखी है सलमान रुश्दी ने। थर्ड हमारी जो बुक है द लाइफ्स ऑफ अदर्स, ये लिखी है नील मुखर्जी ने। और लास्ट है रिवर ऑफ स्मोक, ये बुक लिखी है अमिताभ घोष ने। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन रहेगा ऑप्शन नंबर सी। भारत की पर्यावरण रिपोर्ट 2021 की स्थिति के अनुसार जून 2021 के नवीनतम स्थान में भारत 17 संधारणीय विकास लक्ष्यों में डैशवें स्थान पर है। तो कौन सा है? 117वें स्थान पर भारत है। कौन सा भारत का प्रथम गृह मंत्री था? तो भारत का पहला गृह मंत्री था सरदार वल्लभ भाई पटेल। इलायची पहाड़ियाँ निम्नलिखित में से किस पर्वतमाला का हिस्सा है? तो ये जो पहाड़ियाँ हैं ये पश्चिमी घाट का हिस्सा है। कमलजीत संधू एक महिला भारतीय एथलीट है जिन्होंने 1970 बैंकॉक एशियाई खेलों में डैश दौड़ में पदक जीता था। तो कितने मीटर की दौड़ थी वो? 400 मीटर की। कागेद नृत्य एक प्रथागत नृत्य उत्सव है जो प्रतिवर्ष डैश में मनाया जाता है। तिब्बती पंचांग के अनुसार 10वें महीने के 28वें और 29वें दिन को यह आता है। तो कहाँ मनाया जाता है कागेद नृत्य? सिक्किम के अंदर। <coughs> सॉरी, ये बजट का आप छोड़ दीजिए, करंट का ही ध्यान रखना है। डैश के विदेश मंत्री को 7 जून 2021 के संयुक्त राष्ट्र महासभा के नए अध्यक्ष में रूपा नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया था, तो मालदीव के विदेश मंत्री को। किस राज्य में प्रसिद्ध पिछोला झील, पिछोला झील हमने पढ़ी थी लेख में जब हमने किया, राजस्थान में स्थित है। ये थोड़ा रीजनिंग का भी, इसको आप देख लेना, ये रीजनिंग के ही क्वेश्चन आ गए आई थिंक, ये इतने ही थे। So these are the question of the last year PYQ of DSSSB exam. अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है so student like this video, share this video, this video with your friend and subscribe our channel. Thank you everyone.